हेलो दोस्तों, आपका aniket academy में स्वागत है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। दोस्तों, आज मैं जीएस का ये 10 प्रश्न लेकर आया हूँ जो बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगर ये 10 प्रश्नों में से आप 10 के 10 अगर कर लेते हैं तो यहाँ से एक से दो प्रश्न पक्का बीएड प्रवेश परीक्षा में यहाँ से पूछे जाएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट 10 प्रश्न है और ये कई बार बीएड के बीएड प्रवेश परीक्षा के विगत वर्षों में पूछे गए हैं। इस वजह से मैंने इनको अलग से छांट के बनाया है 10 प्रश्न। इसी तरह मैं कम से कम 10 वीडियो 15 वीडियो बनाऊंगा जो बार बार एग्जाम में जो प्रश्न पूछे गए हैं बीएड प्रवेश परीक्षा में, उनका मैं सीरीज बनाऊंगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का ये सेशन जीएस का। तो पहला प्रश्न है, थियोसोफिकल सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? तो थियोसोफिकल सोसाइटी के जो संस्थापक थे वो मैडम ब्लावत्स्की थी। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी वाला सही हो जाएगा, मैडम ब्लावत्स्की। अगले प्रश्न पे चलते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, गांधी गांधी जी को प्रभावित करने वाली पुस्तक अनटू द लास्ट का लेखक हैं। तो गांधी जी को जो पुस्तक प्रभावित की थी उस पुस्तक का नाम है अनटू द लास्ट, जिसके लेखक हैं जॉन रस्किन हैं। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही हो जाएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अनटू द लास्ट के लेखक, ये हमेशा पूछा जाता है। बीएड पर परीक्षा में तो काफ़ी बार ये पूछा गया है, इस वजह से इस प्रश्न को काफ़ी महत्व दीजिएगा और इसे अच्छे से याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, लक्षद्वीप के लोग निम्नलिखित में से कौन सी भाषा बोलते हैं? तो लक्षद्वीप के जो लोग हैं वो मलयालम भाषा बोलते हैं। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए वाला सही हो जाएगा। और यहाँ से एक क्वेश्चन और पूछ सकता है कि लक्षद्वीप की जो राजधानी है वो क्या है? तो कावारती है। तो यहाँ से भी प्रश्न बन सकता है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के प्रथम फील्ड मार्शल कौन थे? तो भारत के जो प्रथम फील्ड मार्शल थे वो S H F J Manekshaw थे। ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी वाला सही हो जाएगा। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये भी कई बार पूछा गया है एग्जामों में। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, बिरजू महाराज किस विधा के सुप्रसिद्ध प्रतिपादक हैं? तो ये बिरजू महाराज जो थे वह कथक से कथक करते थे। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी वाला सही हो जाएगा। ये बिरजू महाराज वाला भी क्वेश्चन जो है ये काफ़ी सारी परीक्षाओं में पूछा गया है, जैसे आपका लेखपाल में भी पूछा गया है, आपका वीडियो एग्जाम में भी पूछा है, यूपी ट्रिपल ट्रिपल एस सी के एग्जाम में तो ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है और बीएड के एग्जाम में भी ये पूछा गया है। यह उत्तर प्रदेश विशेष से संबंधित है प्रश्न, इसलिए ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न बन जाता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, पृथ्वी के वायुमंडल, पृथ्वी के वायुमंडल की अनुपस्थिति में आकाश का, आकाश कैसा प्रतीत होता है? तो पृथ्वी के वायुमंडल की अनुपस्थिति में जो आकाश होता है वह काला दिखाई देता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा। और एक और प्रश्न पूछता है कि आकाश का रंग कैसा दिखाई देता है? तो नीले रंग के प्रकीर्णन के कारण आकाश नीला रंग दिखाई देता है। तो यहाँ से दो क्वेश्चन बन सकते हैं। लेकिन जब वायुमंडल की अनुपस्थिति रहेगी तो आकाश हमेशा कैसा दिखाई देगा? काला दिखाई देगा। ये भी बीएड में काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है, कम से कम चार से पाँच बार ये बीएड प्रवेश परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। अगला, अगले प्रश्न पे चलते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला जो अध्यक्ष थी वह आपका एनी बेसेंट थी। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी वाला सही हो जाएगा। कब थी ये सन भी पूछता है तो 1917 में थी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित हुई थी? गौतम बुद्ध की जब मृत्यु हो गई थी तो पहली बार गौतम प्रथम बौद्ध परिषद जो आयो, आयोजित किया गया था वह राजगृह में आयोजित किया गया था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी वाला सही हो जाएगा, राजगृह। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, पश्चिमी और पूर्वी घाटों का मिलन मिलन कहाँ होता है? तो पश्चिमी और पूर्वी घाटों का जो मिलन स्थल है वह नीलगिरी की पहाड़ी है। तो यहाँ पे नीलगिरी की पहाड़ियों में ऑप्शन नंबर इसका ए वाला सही हो जाएगा। नीलगिरी की सबसे बड़ी ऊंची चोटी जो है वह डोडा बेटा, बेटा है। ये भी काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, सातवाहन साम्राज्य के संस्थापक कौन है? तो सातवाहन साम्राज्य के जो संस्थापक हैं वो आपके सिमुक हैं। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी वाला सही हो जाएगा। ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बीएड परीक्षा में ये भी कई बार प्रश्न पूछा गया है विगत वर्षों में, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। अगला प्रश्न है और लास्ट दसवां प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन उसके कहाँ के सत्र में हुआ था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है उसका जो विभाजन हुआ था वह सूरत में हुआ था 1907 ईस्वी में। इसमें गरम दल और नरम दल दो दो भागों में विभाजित हो गया था। तो ये आप लोग अच्छे से जान जाइए, 1907 ईस्वी में गरम दल और नरम दल के रूप में कांग्रेस का विभाजन हुआ था। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी वाला सही हो जाएगा, सूरत के अधिवेशन में। तो दोस्तों अगर ये आप 10 प्रश्न कर लेते हैं तो आपका यहाँ से एक से दो प्रश्न तो पक्का ही बनेगा यहाँ से, क्योंकि बीएड इस परीक्षा में कई बार, एक बार नहीं कई बार पूछे गए, इस वजह से मैं इनको अलग से ये 10 प्रश्न का वीडियो बना दिया है। तो आप ये लोग इसे जल्दी से देख लीजिए और इसे अच्छे से याद कर लीजिए।